हिजो भने को 2018 साल असार 26 गते मंगलबार को दिन बिहान सोलुकुम्भु को लिखुपी के कामपाली का पाच इस्तित लामजुरा मा दुर्गटना ग्रस्त मनांग एर को हेलिकप्टर कैप्टन सीवी कुरूंग ले उडाये को त्रिभुबन अंतराश्टिये बिमानेस्तर ले बिमानेस्तल का महाप्रबंदक प्रताप बापुति बारीले जानकारी गराऊँछन कि दुर्गटना मा छ जनाको सब भेट्यो भनेर तेसपस्ची दुर्गटना इस्तल नजी कई दुईवटा हेलिकप्टर उधार का लागी पठाई इन्छ सब काठपांडो लेई इन्छ यो दुर्गटना पची देश का प्रधानमंत्री बाट सम्भेदना प्रकट गरियेको विडियो बाईर आऊँछन मीडियामा दिन भरी यो दुखत समाचार ले ठाउंग बनायक होन्छन सबईको दिमागमा यो योटा समाचार को चर्चा ले घर बनायक होन्छन अब कुरा करों दुर्गटना को औरको पाटको जुन हेलीकाप्ट्र दुरगटना मा परेओ तिओ हेलीकाप्टर मनांग एरको हेलीकाप्टर थियो बन्नेकुरा को पुष्टि त्रिवभवन अंतरास्टी बिमानेस्तर ले गरिसक्यों आकारी प्राप्त बहई-अनुसार स संद्वी हाजार अठारा बार्ट संचालन मा थियो 100 हेलिकाप्टर कल्चाइन 9N AMV रहेको हेलिकाप्टर संद्वी हाजार अठारा मा नेपाल वित्रियाईयेको थियो H-125 हेलिकाप्टर एयर बस कमपनी ले उत्पादन गरेको कमपनी ले जनायको थियो हेलिकाप्टर पाइलेट मदे गुरुंग निके अनुभावी पाइलेट मानें थे चार बर्ष अगी पनी योटा दुर्घटना भःको थियो मिदी एक बैसाक दुईहाजार चाहत्तर नया बर्ष को दिन त्यू एक बिहानाई सोलुखुम्बु को लुकला बिमाने स्थल मा एक ठूलो दुर्घटना भःको लुकला बाटर आमेशाप का लागी उड़ने लागी को समिट एयर को 9N AMH कल्चाइन भःको जहाज धावन मार्ग बाटा चिपलियो रहली पैड मा बजरी न पुगियो जहार रोख्ये का थिये मनांग रश्री एयरलाइन्स का हेलिकाप्टर एस दुरुघटनामा समिट एयर का को पाइलट सुजित ढूंगाना लगायत को निधन भःको थियो सो दुरुघटनामा ओडने लागिको मनांग एयर को हेलिकाप्टर को कोक्पिट मा थिये चेत बहादूर गुरुंग यानिकी सीबी गुरुंग उनी घायते भः जस्पची उनी सो बेला तीन महिना सम्म अस्पताल मा बसनो परिको थियो तेसपसी निको भःर सेवामा खटियाका अनोभवी पाइलट कुरुंग ले उडायको मनांग एयरको 9N AMV हेलिकाप्टर हिजो अर्थात 272,08 मंगलबार का दिन सोलुखुम्भुको लिखुपिके गाउपाली का पाच एस्तित लामजुरा नजिक दोगणामा परेव र इसपटक पाइलट चेत बहादूर गुरुंग को निधन भःको छो तिरुभबन अंतरास्टी बिमानेस्तल का महा परबंदक प्रताप बापुती बारीक अनुसार यो हेलिकाप्टर मा कुल पाच जना यात्रुहरु सवार थिये यात्रुहरु सवय मेक्सिकन नागरिक जसको कमार्ण क्याप्टन सीवी गुरुंग संग थियो। कास्की का लमजुग मा जन्मिये का गुरुंग हाल साले ललितपुर को भैसे पार्टी छेतर मा बसो बास गर्दई आये रहे का थिये। गुरुंग को श्रीमतीर छोरी बेलायत मा छन। उनिहोलाई नेपाल ल्याउन तयारी भई सकीको छ। गुरुंग नेपाल मा एकले रहदय आये का थिये। दुर्खटनामा परेको मनांग एयर को हेलिकप्टर अनुहोवे सीनियर पाइलर चेत बाहादुर गुरुग ले उडाय का थिये। तर एस दुर्खटनामा न उनी जीवित रहे न त विदेशी यात्र हरु। 54 भर्षिये गुरुंग ले एस गी रसिया र अफगानिस्थान मा पनी हेलिकप्टर उडाय सकी का थिये। 54 भर्षिये गुरुंग विगत 10 भर्ष देखी मनांग एयर मा आपड़्द थिये। उनी मनांग हेलिकप्टर का फ्लाइट सेफ्टी प्रमुक थिये। एस गी उनले गोर्खा एयर स्री एयर सहित का कम्पनी का हेलिकप्टर उडाय सकी का थिये। मनांग एयर का प्रबंदक राजु निवपाने का अनुसार कैप्टेन गुरुंग सन उन्माई से संतानवे र अंठानवे देखी निरंतर उडान मा थिये। उनी संग साथ अजार घंटा हावाई उडान को अनुपब थियो। त्री भुबन विमानेस्तल कारेले का अनुसार लुकला नजीगे रहेको सुरके स्थित हैलीपैट बाट हैलिकप्टर दस बजीर पांच मिनिट जादा उड़ेको थियो। हेलिकप्टर अन्तिम पटक 10 बजेरा 13 मिनिट मा लुकला टावर संग संबंद मा आये को थियो। सो समय मा हेलिकप्टर लामजुरा पास पुगी सके को थियो। तेस पची काठमांडो टावर ले यो हेलिकप्टर लाइट संपर्क गरनो पढ़ने थियो। टावर संग संपर्क टूटे पची काठमांडो बिमानेस्तल स्थित खोश्त अथा उद्धार केंद्र ले अल्टिट्यूट एयर को द्वी हेलिकप्टर संभावित गटनाईस्तल तर्फ खटायो। इस्थानी या इस्थर्मा प्रहरीले खोजी कार्ये त्रिप्र बनाये को थियो। 9N AM भी रहे को हेलिकप्टर पाच यात्रु सहित माउंटेन फ्लाइट का लागी माउंटेन फ्लाइट का लागी स्वामबार काठमांडो बाटर लुकला पुगी को थियो। हावाई जहाज हरु लुकला पी मानेस्तल छिर्ने द्वार लामजुरा पास मा हेलिकप्टर को दुर्घटना मा परिक हो। हेलिकप्टर मा सवार सबै छ जना को सब प्राप्त भई को प्रहरीले पनी जनाई सगे को छ। झाल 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 झाल